Hello everyone and welcome back. आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे GST के OBJECTIVES के बारे में। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो मैं इसको कैटेगरी सी में डालना चाहता हूं। जब स्टार्टिंग में हम लोगों ने सब्जेक्ट को शुरू किया था तब हम लोग बात किए थे कि हम तीन कैटेगरी के हिसाब से काम करेंगे। इस वाले पीडीएफ में नहीं है, दूसरे वाले पीडीएफ में है। Category A, B and C के अकॉर्डिंग हम लोग क्लासिफिकेशन करेंगे। ए का मतलब तुम उसे नहीं पढ़ोगे तो चलेगा, बी का मतलब था कि उसे पढ़ना है, बार बार पढ़ना है, और सी का मतलब था एग्जाम वाले दिन सुबह भी उसे पढ़ना है, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी ये होगा। तो ये one of the most important topics में से एक है GST के OBJECTIVES. GST को लॉन्च किया गया इंडिया में, GST के को इंडिया में लाया गया, ऑल ओवर इंडिया में लागू किया गया। कुछ तो ऑब्जेक्टिव होगा कि ऐसे ही कर दिया गया, ऐसे ही तो नहीं किया गया होगा, कुछ तो ऑब्जेक्टिव होगा। क्या क्या ऑब्जेक्टिव था देखो, सिंप्लीफाइड टैक्सेशन सिस्टम। हमारा जो GST, हमारा जो GST से पहले जो सिस्टम था वैल्यू एडेड टैक्सेशन सिस्टम, वो सिस्टम बहुत ही कॉम्प्लेक्स था, बहुत ही प्रॉब्लमेटिक था, क्योंकि वहां पर state government, central government, local government सब बोलते थे हम एक दूसरे को जानते नहीं। सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत प्रकार का टैक्सेस कलेक्ट करता था, सर्विस के ऊपर अलग करता था, इंटर स्टेट सेल्स के ऊपर अलग करता था, मैन्युफैक्चरिंग पे अलग करता था। वहीं state government intra sales, intra state में मतलब विद इन स्टेट पे अगर कोई ट्रांजैक्शन होता है तो उस पर वैट कलेक्ट कर लेता था। फिर छोटा मोटा और बहुत प्रकार का टैक्सेस भी गवर्नमेंट कलेक्ट करता था। तो हर जगह का कंप्लाइंसेस को लिया जाए तो बहुत बार प्रॉब्लम ये होता था गुड्स और सर्विस के बीच में डिफ्रेंशिएट करना मुश्किल हो जाता था। और कभी कभार मिक्स्ड सप्लाई होता था। मिक्स्ड सप्लाई मतलब मोर देन वन कॉमोडिटी का सप्लाई हो रहा है। कभी कभार ऐसा होता था कॉम्पोजिट सप्लाई होता था, मतलब गुड्स और सर्विस दोनों आपस में मिला हुआ है, मतलब एसी के साथ में इंस्टॉलेशन फ्री दे रहा हूं, एसी के साथ इंस्टॉलेशन फ्री है। क्या इंस्टॉलेशन एक्चुअल में फ्री है या एसी के कॉस्ट में उसका प्राइस ऑलरेडी इंक्लूडेड है? ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो अब इस पे टैक्स कैसे लगाया जाएगा? तो बहुत प्रकार का प्रॉब्लम होता था पहले। तो GST आने के बाद ये सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व हो गया। GST आने से ऑटोमेटिक ये सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। GST aims to reduce multiple indirect taxes levied by the different levels of government, central and state government, which with a unified tax system. Unified मतलब एक, अब एक लौता टैक्स लगाया जाएगा GST. तो अब क्लासिफिकेशन का टेंशन नहीं है, गवर्नमेंट का टेंशन नहीं है। This simplifies the tax structure and reduce compliance burden on the business. Point number two में आते हैं, इकोनॉमिक इंटीग्रेशन।
GST promotes economic integration by creating a common market within the country और अ ग्रुप ऑफ कंट्रीज। अब इसमें क्या होता है, देखो मैं अगर तुम्हें बताने का एक सिंपल सा एग्जांपल लेकर समझाने का कोशिश करूं तो मान लो कोई कॉमोडिटी है, ये मोबाइल फोन है। ये मोबाइल फोन पे पहले स्टेट गवर्नमेंट टैक्स लगाता था, वैल्यू एडेड टैक्स। हर स्टेट का वैल्यू एडेड टैक्स अलग-अलग होता था। उड़ीसा अगर इस पे 10% टैक्स लगा रहा है तो हो सकता है छत्तीसगढ़ उस पर 15% लगाए, हो सकता है मध्य प्रदेश उसमें 25% लगा दे। तो क्या होता था, एक ही प्रोडक्ट अलग-अलग स्टेट पे अलग-अलग एमआरपी के साथ बिक रहा है, क्योंकि वहां का टैक्स स्ट्रक्चर अलग-अलग है। एक ही प्रोडक्ट अलग-अलग टैक्स देकर अलग-अलग लोग खरीद रहे हैं। क्या दिक्कत हुआ गवर्नमेंट को कि एक ही प्रोडक्ट के ऊपर अलग-अलग टैक्स लगाया जा रहा है अलग-अलग जगह पे। तो ये जो प्रॉब्लम था, इससे इकोनॉमिक इंटीग्रेट नहीं हो पा रहा था। हम इंडिया को एक यूनिट जैसा नहीं कर पा रहे थे, अलग-अलग स्टेट अलग-अलग हो गए थे। इसीलिए इकोनॉमी को इंटीग्रेट करने के लिए, इंटीग्रेट मतलब सभी इकोनॉमी को एक जगह लाने के लिए, कॉमन मार्केट बनाने के लिए विद इन द कंट्री और group of country, it eliminate tax barriers between states और regions and allow free flow of goods and services. एक स्टेट से दूसरे स्टेट में गुड्स को ले जाने में जो दिक्कतें आती थी अब वो सारे सॉल्व हो गई। Point number 3, elimination of cascading effect. Cascading effect मतलब हम बात किए थे, कास्काडिंग इफेक्ट का मतलब होता है टैक्स ऑन टैक्स, मतलब टैक्स के ऊपर फिर से टैक्स लगा दिया। जैसे कि मान लो एक प्रोडक्ट का कॉस्ट है 100 रुपए, इस पे एक्साइज ड्यूटी लग गया, कितने रुपए का, 20 रुपए का, मतलब 20% था एक्साइज ड्यूटी, जो कि कौन कलेक्ट करता था, central government on manufacture of goods collect करता था। 120 रुपए हो गया। अब इस पे क्या लगा दिया जाएगा, वैट लगा दिया जाएगा। तो तुम्हारे हिसाब से क्या बोला जाए, वैट कितने अमाउंट पे लगना चाहिए, 100 रुपए के ऊपर लगना चाहिए या 120 पे लगना चाहिए? री-, रीजन तो प्रोडक्ट तो 100 ही का था, 20 रुपए तो टैक्स था, तो क्या हम टैक्स के ऊपर फिर से टैक्स लगा देंगे? एक्साइज ड्यूटी ऑलरेडी लग गया है, टोटल अमाउंट हो गया 120। अब वैट जो लगाया जाता था at the rate of 5% on 120 लगा देते हैं, मतलब ये 120 में देखो प्रोडक्ट 100 का है, 100 रुपए में तो 5% 5 रुपए दे देंगे, लेकिन 20 रुपए का भी हमको और 5% देना पड़ेगा, मतलब टैक्स के ऊपर फिर से टैक्स लगा दिया जाएगा, उसको बोलते हैं कास्काडिंग इफेक्ट। जब मल्टीपल वैरायटी ऑफ टैक्सेस होता है, excise duty, service tax, VAT, CST, तो यहाँ पर कास्काडिंग इफेक्ट आ जाता है, क्योंकि एक टैक्स के बाद दूसरा टैक्स लगता है, तो पुराना टैक्स के ऊपर भी फिर से टैक्स लगा दिया जाता है। वही प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया कौन, जीएसटी आने के बाद। तो OBJECTIVES आएगा एग्जाम में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल इंपॉर्टेंट थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, जरूर से सारा पॉइंट को याद रखेंगे। Also known as tax on tax effect, GST seeks to eliminate the cascading effect of taxes that occurs at various state of stages of production and distribution. This ensures that tax are levied only on the value added at each stage, leading to more efficient and equitable tax system. अगर कास्काडिंग इफेक्ट खत्म होने के बाद हमारा सिस्टम जो था वो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट और इक्विटेबल हो गया था। नेक्स्ट, ब्रॉडनिंग टैक्स बेस। पहले क्या होता था, वैट और सर्विस टैक्स में अलग-अलग रूल्स के अकॉर्डिंग ना बहुत सारे लोग टैक्स से बच जाते थे, देने से बच जाते थे, और जो लोग टैक्स देते थे उनको बहुत ज़्यादा टैक्स देना पड़ जाता था। तो क्या होता था, कुछ लोगों के ऊपर ज़्यादा टैक्स लग जाता था और कुछ लोगों के को बाईपास हो जाता था। तो जब जीएसटी आया तो जीएसटी के आने से एक कॉमन रूल एंड रेगुलेशन बनाया गया। जब एक कॉमन रूल एंड रेगुलेशन बना तो उस केस में बहुत सारे लोगों को जीएसटी के दायरे में ले आया गया। मतलब बहुत सारे बिजनेसमैन जो पहले वैट और सर्विस टैक्स का रजिस्ट्रेशन नहीं करते थे, वैट और सर्विस टैक्स पे नहीं करते थे, अब उनको जीएसटी पे करना पड़ रहा है। तो गवर्नमेंट के हिसाब से देखें तो यहाँ पर जो टैक्स बेस है गवर्नमेंट का वो बढ़ गया। बहुत सारे बिजनेस जो पहले रजिस्टर्ड ही नहीं थे अब वो लोग रजिस्टर्ड हो गए। ठीक है, GST often expand the tax base by bringing more business into the formal tax net. बहुत सारे बिजनेस जो पहले रजिस्टर्ड नहीं थे अब वो भी रजिस्टर्ड हो गए। This helps in increasing tax revenue of the government and reducing the burden on individual taxpayers. Next point number 5, promoting competitiveness. जब इंटर स्टेट बैरियर हट जाएगा, इंटर स्टेट मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट सामान ले जाने का बैरियर, एक स्टेट से दूसरे स्टेट सामान ले जाने पे जो टैक्स लगाया जाता है, ये सब जब हट जाएगा तो कंपटीशन मार्केट में बढ़ जाएगा, क्योंकि छत्तीसगढ़ वाला भी इजीली ओडिशा में आकर बिजनेस कर सकता है, ओडिशा वाला भी इजीली छत्तीसगढ़ में जाकर बिजनेस कर सकता है। पहले ये प्रॉब्लम होता था कि अलग-अलग टैक्स का स्ट्रक्चर होने के कारण, अलग-अलग गवर्नमेंट को टैक्स पे करने के कारण, अलग-अलग रजिस्ट्रेशन लेने के कारण ये कर पाना मुश्किल होता था बिजनेसमैन के लिए। पॉसिबल तो था लेकिन डिफिकल्ट था। लेकिन अब क्या हो गया है, अब जब जीएसटी आ गया तो एक कॉमन पोर्टल बन गया, जिसके कारण अब तुम इजीली एक स्टेट से दूसरे स्टेट मूव कर सकते हो अपने सामान को और वहां पर भी बिजनेस कर सकते हो। By eliminating inter state barriers and reducing compliance cost, GST encourage business to be more competitive both domestically and globally. Next, transparency and accountability. पहले सब कुछ मैनुअल होता था और तुम जानते हो मैनुअल होगा तो क्या दिक्कतें आएंगी। कागज पत्तर में आप कागज पत्तर कितना ही चेक कर लोगे, पूरा डिपार्टमेंट कागज पत्तर से भर जाता था, कोई चेक करने वाला नहीं था। 5-7 साल बाद वो सभी कागज को उठाकर कूड़ेदान में फेंक दिया जाता था और बिजनेसमैन टैक्स चोरी करके इजीली भाग जाता था। जब ऑनलाइन हुआ सब कुछ, जब सब कुछ इलेक्ट्रॉनिकली होना शुरू हुआ, अब ये घपलाबाजी बंद हो गया। ठीक है, तो उसके वजह से बहुत ज्यादा ट्रांसपेरेंसी आ गया था सिस्टम में और अकाउंटेबिलिटी आ गया था। जीएसटी एक कॉमन पोर्टल को यूज करता है, जीएसटी पोर्टल।
जहां पर सभी लोग अपना रिटर्न्स को फाइल करते हैं। मैनुअल सिस्टम और बचा ही नहीं। वो पहले क्या होता था, एक फॉर्म भरते थे कागज में और वो फॉर्म को ले जाकर डिपार्टमेंट में डिपॉजिट किया जाता था, पहले होता था ऐसा। तो डिपार्टमेंट हर महीने इतने सारे लोगों का फॉर्म ले रहा है, खुद के पास टाइम नहीं है, टाइम है भी तो काम करने का मन नहीं है। वो लोग फॉर्म्स को एक के ऊपर एक रखते जाते थे, सालों भर में पूरा रूम भर जाता था और लास्ट में वो सभी फॉर्म को फेंक दिया जाता था। बात खत्म। अगर कोई घपलाबाजी किया है तो उसको पकड़ेंगे कैसे? तो ये सब जो प्रॉब्लम्स था जीएसटी के आने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। GST is usually implemented with the help of a digital technology such as online portal and e-filing system, which enhance transparency and accountability in tax system. बात समझ में आया? Next, boost to economic growth. अगर तुम देखोगे जीएसटी आने के बाद बिजनेस करना बहुत आसान हो गया, जिसके कारण बिजनेसमैन भी अब मल्टीपल जगह में अपना अपना बिजनेस कर रहे हैं, जिससे इकोनॉमी को बूस्ट मिल रहा है। प्लस गवर्नमेंट का रेवेन्यू भी बहुत तेजी से ग्रो हुआ। गवर्नमेंट के रेवेन्यू के ग्रो होने से गवर्नमेंट बहुत सारा पैसा लोगों के ऊपर खर्च कर रहा है, डेवलपमेंट में खर्च कर रहा है। गवर्नमेंट खर्चा कब करेगा? जब उसका रेवेन्यू होगा। रेवेन्यू कहाँ से होगा? जब हम लोग जीएसटी पे करेंगे तो गवर्नमेंट को रेवेन्यू मिलेगा। गवर्नमेंट को रेवेन्यू मिलने से वो हमारे ऊपर ही उस पैसे को खर्च करेगा। जो रोड रास्ता में तुम चलते हो, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हम अपना इलाज कराते हैं, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल गवर्नमेंट स्कूल्स में बच्चे पढ़ते हैं, और इतने सारे गवर्नमेंट के स्कीम्स का जो हम फायदा उठाते हैं, ये सब पैसा हमारे टैक्स के पैसे से ही आ रहा है। बात समझ में आया? A well implemented GST can lead to increased investment, higher productivity and economic growth due to more efficient tax regime. और आखिरी पॉइंट, यूनिफॉर्म टैक्स रेट। हर इंसान के लिए अब सेम टैक्स रेट है। हर स्टेट में अब एक प्रोडक्ट के ऊपर सेम टैक्स रेट लगाया जा रहा है, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग टैक्स नहीं लगाया जा रहा है। GST aims to bring uniformity in tax rates across various state और regions, reducing the complexity of business and consumer. उससे बिजनेस और कंज्यूमर का कॉम्प्लेक्सिटी बंद हो गया, अब सब कुछ सिंपल हो गया, एक सिंगल टैक्स रेट स्ट्रक्चर आ गया, एक प्रोडक्ट पे एक ही रेट होगा। अब ये मोबाइल फोन चाहे उड़ीसा में खरीदो, चाहे छत्तीसगढ़ में खरीदो, चाहे मध्य प्रदेश में खरीदो, 18% लगता है तो 18 ही लगेगा, अगर 28 लगता है तो हर जगह 28 लगेगा। तो इस तरीके से हर जगह एक कॉमन जीएसटी का रेट ले आया गया। बात समझ में आया? चलो आज के लिए हम यहीं पर समाप्त करते हैं हमारे क्लास को। नेक्स्ट क्लास में हम आगे का डिस्कशन करेंगे, ठीक है। Bye bye everyone and thank you.